नमस्का दूस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बर आपको बहुत बहुत सागत हैं, तो आज यहाँ पर मैं बात करूँगा एक ऐसे इंडस्टी कमपानी के बारे में, जो कमपानी टोटली दिखा जाए तो लॉसस में चलना था, और कमपानी टोटली मतलब बेचने का सिचुएशन क्र ले थे, उसी टाइम में एक बहुत बड़ा कमपानी का हाथ उसके उपर पड़ा, और आज कमपानी एक अच्छा का सा रैली दिखा चुके है, उस मतलब निवेस के बाद, देखिए, सोचिए आप, आपका बिजनेस बहुत छोटा है, आपका बिजनेस बहुत छोटा है, मतल बड़ा जो कमपानी है, आपको क्या बोलते है, कि आपकी जो कमपानी है, आपको मैं खरीदरी कर लूँगा, और आपका जितने सा लोसेस है, आपका जितने सारे करजा है, मैं चुकता कर दोंगा, आपका कमपानी मुझे दे दीजिए, आपका कमपानी का जो हिस्सेदरी है, वो मुझे दे दीजिए तो आपका क्या हालत होगा आप तो बहुत कूस हो जाएंगे क्योंकि आप तो लॉसेस में चला था आपका सारे करजा था वो करजा कोई मिटाने वाला है तो इसी सिनारियो देखने को मिला आज जिस कमपानी के बारे बात करूगा उसी के उपर हुआ ह इसका नाम है अलोक इंडेस्टी जो एक टेक्स्टाइल इंडेस्टी से बिलोन करते हैं और जिसका हाथ जिसके मतलब माथे पे हाथ किसका रिलाइन्स के उपर पड़ा मतलब रिलाइन्स जिसके उपर हाथ रखा तो वो कमपानी क्या हुआ रोकेड बन गया तो चलो देख लेते हैं आज के इस कमपानी के डिटेल्स के बारे में तो सबसे पहले मैं बात करूंगा मुकेस अम्मानी जी के बारे में तो इनका जो बिजनेस करने का जो मॉडूल से ना मुझे बहुत अलग तरीख से देखने को मिलता है क्योंकि इसका मॉडूल से मुझे भी बहुत को सीखने को मिला और इनके बिजनेस करने का जो स्टाटीज है उसको फॉलो करके मैं इनिवेस भी करता हूँ क्योंकि उनका कहना है कि आप ऐसे कमपणी का ढूंडिए जो कमपणी आप भी उस कमपणी का फिल्ड में काम कर है साती साथ उस कमपणी बिजनेस बड़ात है मतलब बिजनेस अच्छा कसा है और उसका मैनेजमेन इनग टीम तॉंग नहीं है और उस बिजनेस को आगर अगर हार कर पाएंगे उस खरीदारी тटामे में। से आपको अच्छा कसा फायदा होगाW Siz वह कमपणी तो टोटल बंध ही होने वाले थे और उस company के उपर सस्ते से सस्ता में आप खरीदारी कर सकते हैं तो इसलिए आप देखेंगे अलोक इंडस्टी जैसे company में देखें जब कोविट आया था कोविट के situation के कारण स्टॉक में किस तरह के से ग्रियाबट हुआ उसके बाद देखें company के price केतना चला गया था करीबन 4 रुपीज के आसपार और उसके बाद जब relance के हाथ पढ़ा तो देखें rocket जैसे stock भागा चार रुपीज केतना चला गया 60 रुपीज के आसपार तो सोचिए लोगों ने किस तरीके से यावे भर भर के पैसा कमाया करीबन करीबन आप देखेंगे 15 गुना से भी ज़्यादा return कमा चुक है 15 गुना तो सोचिए 15 गुना मतलब कोई लोग 1 लाग रुपीज करके रखे थे तो 15 लाग तक company आपको return दे चुके है तो इसका मतलब अच्छे company में निवेश करना हमेंसे अच्छा होता है तो कहने का मतलब है क्या इस company अच्छे बन चुके है क्या इतने बड़े companies इस company को खरीदरी कर चुके है तो सबसे पहले company का कुछ parameter सब को दिखाओंगा तो जैसे company का revenues कमपानी रेविन्स के बार अच्छी आधा के बात करो काStudy 2017 में कितना था 5500 करोण přेभीme था 2019 अच्छे आजार कुक आजार करोण को मिला हेनम एक महतने तो नीट प्लेट के बार में बात करोणा था न apply क्या देक यौन फोफिटelle के बारे में लुभी इंकम इतने अच्छा कासा होने के बाद भी 2019 में करीबन 18,500 करोड से भी जादा लॉसेस किया था इतने बड़ा लॉस या था आप देख सकते हैं 2019 में रिकोवरी किया 2077 करोड का उसके बाद 2020 में कमपानी 1300 करोड का प्रॉफिट किया 2021 में 5,600 करोड का टोटल लॉसेस किया उसके बाद फिर से लॉस के अब इस सालों में 2,700 करोड गा इसका मनलग कमपानी का लॉसेस का सिलसिले आभी भी जारी है उसके पीछे कारण कौन सा है चलो भो भी आपको दिखा रहता हूँ कमपानी का करण कर्जा आप यहां पर में कर्जे के बार में बात करूं तो आपको दिखेगा कमपानी इतना ज्यादा कर्जा लेके रखा है कि उस कर्जे को चुकता करने के लिए कमपानी का जो profit margin है वो हमेशा घटते जाते हैं क्योंकि कमपानी करीमन करीमन 24,000 करोड तक करजा लेकर रखा है लेकि 9500 करोड का कमपानी और अगर 24,000 करोड तक करजा लेंगे तो उस कमपानी में क्या होने वाल है आप एक बास सोचिए उस कमपानी में क्या फीचर में हो सकता है आप एक बास सोच सकते हैं तो फिर भी मैं ज तो उसमें क्या होगा उसका कोई नहीं दे सकता तो फिर भी आपको एक पेडिक्शन करना चाहिए उस पेडिक्शन कहा पर मिलेगा कंपानी का फंडमेंटली और फाइनेसे डिटेस में तो कंपानी का पॉफिट गोद देखिए नेगेटिम में हैं हाँ तो अच्छा का सा हो रहा है बगर पॉफिट गोद बात करूं मैं पहले भी दिखा चुको अभी भी दिखाऊंगा कंपानी देखिए सेल्स नोट कंपानी बीच इकना सेल्स होने से भी कुछ फाइदा नहीं है कि कंपानी इतना ज्यादा करजा लेकर रखा उसकी बैसे से कंपानी को बहुत बड़ा इंटरेस्ट भी चुकता करना पड़ा क्योंकि देखिए एक्स हजार करोर का इंकम तो है एक्सपेंस भी जादा था और कंपानी का करज करोर तक लॉसेस में भी चला गया था 4,000, 3,000, 18,000 तक करोर का भी कंपानी लॉस किया था तो सोचिए कंपानी में इस तर्के से काम होगा तो उस कंपानी को पर आपको नीवेस करना चाहिए के नहीं चाहिए मुझे कंपेंट जोब करिएगा क्योंकि बहुत सर लोग ने कमे एक कहते हैं कि हाँ इस company multi-veggar बन सकता है क्योंकि मतलब इस company multi-veggar अभी फिलाल के लिए मुझे लगता है मतलब बनने का chances बहुत कम है क्योंकि company अभी भी reliance के हाथ में आने के बाद भी company losses में है और उसका जो करजा है वो कम नहीं कर पा रहा है इसका मतलब अभी भी company को उपर weakness देखने को मिलेगा और company में आपको लगेगा कर चलो company 3 साल में 125% का return दे दिया और 5 साल में 48% का return दे दिया चलो में निवेस कर देता हूँ और मुझे अच्छा खासा return भी मिल जाएगा ऐसे सोच कर कभी भी निवेस बात करना आपको इस चारे मतलब 10 साल, 5 साल, 3 साल, 1 साल हर साल में आकर आपको average 15 person भी कोई return company आपको दे रहे ना तब उस company को उपर आप study करना क्योंकि बो company आपको potentially आपको return जोरू देगा long term vision के लिए तो company का जो cash flow है उसके बारे में बात करूं तो company में बीच बीच में company का cash flow भी नेगेटिब में चला गया सोचिए company पहले तो loss तो किया है उसके पीछे main कारण है company का हाद में पैसा ही नहीं आया कॉंपानी सेल्स भी किया माल तो बेच दिया मगर जिसको पैसा देना था जिसको माल बेचा उसका हाथ से पैसा भी नहीं आया तो सोचिए यह बहुत बड़ा वीकनेस यहाँ पर देखने को मिला है तो यहाँ पर आपको दिखाएंगे तो इन्वेंटरी के बारे बात करूँ इन्वेस्टर के बारे बात कर तो इन्वेस्टर के देखिए पहले एफईसने भी माल रखे थे करीबं धाय परसन के आसपास और डियसी ने करीबं साढ़ी परसन के आसपास वाल नाके बड़ा मार आ है और पब्लिक के पासषिद्री है वह 83 परसन फोल्डिंग था अभी 22 holding है और promoter के पास 9%, था अभी 75% holding है और इसका मतलब ये holding का जो total figure out है वो totally आतें बहुत वीक्णेस देखनेको मिला क्योंकि आप कहेंगे सर प्रोमेटर के पास तो बहुत ज़кого holding है तो promoter कौन है आप तो मैं पहले की बता चुका हूं इसका promoter करण बन चुक है आप सब जानते हैं Reliance Reliance Industries के पास ही इसका हिस्षेदारी जब 2020 में इसका हिस्षेदारी लेना स्टार्ट कर दिया तब इसका तो पूरा का पूरा माल बेची दिया था 2020 जून कोड़र में तो पूरा का पूरा माल बेची दिया था उसका फाइदा किस ने उठाया उसका फाइदा Reliance ने उठाया Reliance ने उस company का हिस्सेदरी ज़्यादा से ज़्यादा कर लिए तो इसलिए मैं जरू कहूंगा Reliance ने जो काम किया यहाँ पे वो इसी के कारण लोगों का मन में एही मतला आ चुके है कि Reliance इस company के साथ जूरे हुए है तो चलो company में कुछ ना कुछ तो होने वाला है तो इसलिए नीवेस वो जारा से जारा कर रहा है बगर यहाँ पे देखिए 83% पाबलिक भी होड़ करके रखे थे आज वो 22% क्यू हुआ क्योंकि दीखे चार्ट पटन ही बता रहा है जो company यहाँ पे 51 गया था और आभी चलना करीमन 20 के आसपास तो किस तरीके से गिराबट हुआ तो company में कितना गुणा rate losses आपको दे रहा है तो वो भी तो सूचिए तो मैं अंत में एक ही बात कहुँगा आप इस company के उपन छोटा मोटा निवेस करके रखे है तो कोई बात नहीं बहुत ज़्यादा निवेस करके रखे है तो आभी भी मौका है इस company से आप कभी भी आपको समय मिले कभी भी आपको थोड़ा सा cost to cost मिले तिरे भी निकल जाना इस company आपको stand अभी तक उतना नहीं दिखा जब stand दिखेगा तब भर-भर के माल उठा लगा तो बाकी आप खुद के रिसाथ के हिसाब से इन्वेस्ट कर सकते हैं आप खुद के analysis के हिसाब से निवेस्ट कर सकते हैं तो उसके basis से काम करिए तो आसा करता हूँ सारे जाने करना कमेंट चुका है मेरे वीडियो का इससे लगा जोरू कमेंट करना इसी तरह किसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्रेब करना मिलते नेक्स्ट लोग लगे तब तक लेच्छे सरी अपने खिया लगे बाए